नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है global Atomy network team warrior में। दोस्तों दोस्तों लेटेस्ट न्यूज़ है, जैसा कि आप सभी को पता है 22 जून से Atomy India में केवाईसी और माइग्रेशन की जो प्रक्रिया है वो चल रही है साथ की साथ। ओके, तो स्टार्टिंग में Aadhaar कार्ड अपलोड करने के लिए कंपनी ने बोला था ओटीपी वेरीफाई करने के बाद अगर आपका मोबाइल नंबर Aadhaar कार्ड से लिंक है तो ओटीपी के थ्रू आपका ऑटो वेरिफिकेशन हो रहा था केवाईसी में सेम डे। और अभी एक्चुअली कुछ प्रॉब्लम्स आ रही थी Aadhaar कार्ड की जो वेबसाइट है उसके ऊपर कुछ बग आ रहे थे और Atomy की जो वेबसाइट में है, तो Atomy ने जितने भी जो लीडर्स हैं उनकी संज्ञान लेते हुए उन्होंने जो भी मैसेज किए कंपनी को कि ये थोड़ा सा ऑप्शन रिमूव कीजिए ओटीपी वाला, तो कंपनी ने उसके डायरेक्शन में काम करते हुए 9 जुलाई से बोला था कि आप सभी लोग Aadhaar कार्ड अपलोड कर सकते हो फ्रंट एंड बैक, जैसे Voter ID, लाइसेंस और Passport अपलोड करके आप केवाईसी कंप्लीट कर रहे थे। ओके, तो अभी जो लेटेस्ट न्यूज़ है आज की, आज 10 जुलाई है, तो Atomy India की जो वेबसाइट है उसकी स्क्रीन के ऊपर होम पेज के ऊपर ये मैसेज आ रखा है। तो आप सभी से रिक्वेस्ट है, जिन लोगों ने Aadhaar कार्ड अपलोड कर लिए हों, ठीक है, और बैक फ्रंट एंड बैक कल काफ़ी लोगों ने 11 बजे से पहले कर चुके हैं, तो वो वेट कीजिए सभी लोग। अभी 10 जुलाई है आज, तो कंपनी ने जो लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन अपनी वेबसाइट के ऊपर ये मैसेज डाला है कि kindly do not use Aadhaar for address proof verification until further notice. तो Atomy ऑफिशियल जो यूट्यूब के जो Atomy ऑफिशियल का जो यूट्यूब चैनल है, फेसबुक ग्रुप है, तो आपको बहुत ही जल्दी जैसे ही जो टेक्निकल इश्यू सोल्व होता है Atomy India की वेबसाइट के ऊपर, तो Atomy ऑफिस की तरफ से आपको बताया जाएगा कि Aadhaar कार्ड अपलोड करना आप यूज़ कर सकते हैं। बाय द टाइम आप केवाईसी के लिए Voter ID, Driving License और Passport, ये सारी चीज़ें आप यूज़ कर सकते हैं अभी, ठीक है। तो Aadhaar कार्ड अभी आप यूज़ मत कीजिए केवाईसी के लिए, जैसे आपको नोटिफिकेशन मिलेगा तब आप Aadhaar कार्ड अपलोड कर सकते हैं front and back KYC complete करने के लिए। ओके, बाकी का प्रोसेस आप सभी को पता है, 22 जून से चल रहा है। ओके, तो ये सारी चीज़ें आप ध्यान में रखिए और आप अपनी पूरी टीम को बताइए कि Aadhaar कार्ड अभी कंपनी की तरफ से जैसे मैसेज आएगा तो आपको बता दिया जाएगा कि Aadhaar कार्ड से आप केवाईसी कर सकते हैं। अभी Aadhaar कार्ड यूज़ मत कीजिए जब तक नोटिफिकेशन नहीं आता कंपनी की तरफ से, तब तक अभी आप केवाईसी के लिए Voter ID, Driving License और Passport यूज़ कीजिए। जैसा कि आज कंपनी ने बताया है कि 7 जुलाई तक की जो केवाईसी है, जिन लोगों ने Voter ID, Driving License और Passport केवाईसी के लिए अपलोड किया था उनका वेरिफिकेशन हो चुका है 7 जुलाई तक। तो आप अपना लॉगिन करके चेक कीजिए अगर आपने पहले डॉक्यूमेंट अपलोड किए थे तो। ओके, और आशा करता हूं दोस्तों ये जानकारी आपको पसंद आई होगी और इस चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो आपको Atomy की जो लेटेस्ट ग्लोबल इन्फॉर्मेशन हमारे चैनल के माध्यम से दोस्तों टाइम टू टाइम मिलती रहेगी। थैंक यू वेरी मच दोस्तों।